विल्कम बेक माई यूटूब चिनल चलिए दोस्ता आज मैं आपको दिखाता हूँ यह मकान हमने पेंट किया आज पुरा रिव पुरा मकान में आपको कलर पेंट पुरा दिखाएंगे अब आपको चलिए यह बाउंडरी है देखे बाउंडरी और गेट में हमने पेंट कर द कि इस परकार देख सकते हो पूरे मकान पर पेंट होचुका है विदावट पुट्टी बहार विदावट पुट्टी और अंदर पुट्टी करी हुई है हमने कि अलिए अलिसान घर्त में अंदर एंट्री करते हैं कि यह देखिए दोस्तों यह इसकर बेठा क्रों में इस परकार इसमें फॉल्स लिंग करी हुई है और यह जुमार पंक्यों के सारे कंप्लिट हो चुके हैं कि चुलि आईए उफ़र चलते हैं कि यह रिलिंग का भी काम पुरा हो चुका है यह देखिए दोस्तों यहां पर भी फुल से लिंग लगी हुई है जुमार हुमार सारे कंप्लिट है इस परकार देख सकते हैं आप पेंटिंग का काम भारा एटो जेट कंप्लिट है इसके डबल मंजल के बाल करनी है इस परकार इधा देखिए इसकी विंडो लगी हुई है जाए ज़ी अंदर आई है वापस देखिए क्यों में तकीорт में इस पर डिजान बनाए जिए और यहां जोने की इस्टेश बनाए हुए है देख सकते हैं आप तो अगले का फ्रेम चुनते हैं और यह इसके लेड़ बात है रूम सेटेश देखें यह मेरा लगा हुआ है लाइट वाला और यह इसके लेड़ बात है यह होल है इसके अंदर जाने के बाद यहां पर बाधरूम बना हुआ है और यहां पर मिरर लगा हुआ देखें लाइट वाला मिरर है तिन कलर चेंज होते हैं इसमें और यह भी एक बेट रूम है इसमें भी हमने बॉबल सॉल एट इजन परमा रखी है और अभी यहां पर समय रख दिया है और यह देखें यह यह एक छोटा सा बेटने के लिए टोटोटी खाने के लिए और इधर यह यह भी बेट रूम है यह थोड़ा सा बड़ा बेट रूम है तो इसमें किचन दिखाता हूं आपको यह चोटा सा घरियाला है किचन में जाने के लिए यह देखें यह किचन बना हुआ है पुरा और इधर इस्टोर रूम है किचन के अंदर ही इस्टोर रूम बना हुआ है और यहां पर वास एरिया है जाले आईए यह पिच्छे की बाल करनी है यह देखें यह पिच्छे की बाल करनी है और इधर चद्दर सेट लगा हो पिच्छे गाड़े गाड़े पारिकिंग करने के लिए यह देखें बार के साइड यह पिच्छे इधर गाड़न वाड़न लगाने का प्रोग्राम चल रहा है तो अभी गाड़न लगाएंगे अब अब उपल ले चलता है आपको तिसरी मंजल पर आपको तिसरी मंजल पर आपको तिसरी मंजल पर जाने के लिए और यह रात में लाइट चड़ाओ पर लाइट भी लगा रखी है यह को तिसरी मंजल पर भी एक बेडरूम में देखे इस पर खाट यहां पर भी मिरर लगावा है और इधर भी यह सेल पर बना हुआ उसको उपर हमने वह लगवा दिया है पेग वह उठीपा है आए तिसरे मंजल के बाउंडरे पर बाल करने पर इसरे मंजल के बाल करने है अधि ऐसे तिसरे मंजल पर लोगने चेसे वी सेलिंगब ले चीद करता है यहां पर भी इंबाकम बनी हो लिए वेडरूम में उसके लिए एक घिए ति बाशे में अधि बाशे लिए अधि अधि यह इंद रिन लगावा है और यह मेरा न लगावा है यह तिस्टी मंजिल की छत है और यह छोती मंजिल की छत पर चड़ने के लिए चड़ाओ लगा रखा है चलिए उफर भी चलते अब यह यहां से आप नेचे भी देख सकते हूं यहां से कितना उच्छा दिखता है देखिए इस परकार इस चुलिए भी बिचा रखिए यहां पर गार्डन अगर गार्डन बनाना है पाईट अब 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 श्वार्डन अब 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 आ जिए यह आदा दो इसके बाप अब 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 और रारी नहीं निस चलते वापस देखे दोस्तों हमने पुरे मकान का रेविव करवा दिया है और ये ठपन गिलाज भी लगे है तो आपने पुरे मकान का रेविव देख चुके है तो इस परकार अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो मेरे चैनल को स्ट्राइब कर लेना और कमेंट कर बढ़ता ना किसा लगा मकान दन्यवाद